Hello everyone, welcome to my channel. आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि खास करके ये पुरुषों का जो पार्ट होता है उनमें हो सकती है। जैसे कि आप जो एक्टिविटी कर रहे हैं उसके दरमियान जो पार्ट है वो जल्द ही ढीला पड़ जाता है। और दूसरी जो प्रॉब्लम है कि आपको डर रहता है कहीं ये जल्द ही से बाहर ना आ जाए, इसके लिए आप क्या करते हैं, उसे रोकते हैं। तो ये भी प्रॉब्लम है कि जैसे कि बाहर आने से आप रोक रहे हैं और उसके बाद जो है वो आप रोक नहीं पाते हैं, जिसके कारण आपका जल्दी ही बाहर आ जाता है। और चौथी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि टाइम मैनेज करने में आपको प्रॉब्लम हो रही है, जल्द ही बाहर आ जाएगा तो आपको एक दो मिनट दो मिनट में हो सकता है। तो इसके लिए नॉर्मल टाइम क्या है और ये जो टाइम है उसे इंक्रीज़ करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो आज के वीडियो लेक्चर में हम इसके बारे में सीखेंगे। तो इसके लिए एक बहुत अच्छी medicine है जो कि मैनफोर्स की है, तो मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। तो ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाली medicine के बारे में सीखेंगे जिसका नाम है स्टे लॉन्ग जेल। जी हाँ, आपने सही सुना, स्टे लॉन्ग जेल जो है वो किस तरीके से काम करती है, आपको किस तरीके से यूज़ करना है, इसके बारे में आज हम आपको पूरी डिटेल जानकारी देंगे कि ये जो जेल है वो कितनी देर में काम करता है, किस तरीके से आपको यूज़ करना है। इसके लिए आपको कोई medicine नहीं लेनी है, ना ही वियाग्रा लेनी है कि सिल्डेनाफिल, टिल्डेनाफिल, ऐसी कोई medicine नहीं लेनी है। डायरेक्टली आप अपने पार्ट पे जेल लगा सकते हैं। तो ये जो आप ऑप्शंस देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो सारे चैप्टर्स हैं उसके बारे में आज हम ध्यान से सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो लेक्चर। सबसे पहले समझते हैं कि स्टेलॉन्ग जेल जो है वो कौन से क्लास की medicine है, अमाइड एनेस्थेटिक्स। और इसका जो ब्रांड नेम है वो है स्टेलॉन्ग जेल। सॉल्ट कंपोजिशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, लिडोकेन एंड प्रिलोकेन नाम से जानी जाती है। तो लिडोकेन जो है वो 2.5 weight by weight and prilocaine जो है वो 2.5 वेट बाय वेट के रूप में होती है। और इसमें जो प्रिजर्वेटिव है वो ये है कि methyl paraben as a gel base. तो इस तरीके से ये रहता है। अब सीखेंगे कि मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है वो इंडिया की बेस्ट हेल्थ केयर कंपनी है जो कि हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स बनाती है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है दिल्ली में।
Now video आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपको हमारे साथ ऐसे ही स्टडी करना अच्छा लगता है और आपको भी हमारे साथ डिफरेंट डिफरेंट medicine के बारे में, Disease के बारे में सीखना है, तो उसके लिए आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करके अपनी बुक ऑर्डर कर सकते हैं, जिससे कि आपको ये जो बुक है इसमें सारी डिटेल जानने को मिलेगी, जैसे कि बीमारी के कॉजेज, सिम्टम्स, डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट क्या है, तो ये सब सीखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ये जो जेल है उसका यूज़ क्या है। तो इसका ये यूज़ है कि जो बाहर आ रहा है टाइम से पहले और जल्द ही आ जाता है तो उसे रोकने में हेल्प करता है, यानी कि आपका जो टाइम है वो उसे इंक्रीज़ करता है, आपका जो प्लेजर है पार्टनर के साथ वो भी इंक्रीज़ करता है, तो लंबे समय तक आप उसे रख सकते हैं और आपका जो परफॉर्मेंस है, आप जो टाइम स्पेंड करना चाहते हैं वो लंबे समय तक रख सकते हैं। अब इसकी लेबल स्टडी को समझेंगे तो इसमें आप यहाँ पे देखिए कि मैनफोर्स जो स्टेलोंग जेल इसका नाम है, तो नाम से ही पता चलता है कि लंबे समय तक ये आपका रखेगा। तो एक पैक में एक सैचेट जेल आता है, तो अगर आपको वन ग्राम में एक ही यूज़ के लिए चाहिए तो आप ये सैचेट ले सकते हैं। अगर आपको अपने घर पे ट्यूब रखनी है तो उसके लिए आठ ग्राम की ट्यूब है, तो आप ये भी PURCHASE कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसकी पैकेजिंग रहती है, मैनकाइंड का इस तरीके से लोगो है और बहुत ही अच्छी कलरफुल पैकेज में ये ट्यूब बनाई गई है। आप सीखेंगे कि इसका काम क्या है। तो इसका काम ये है कि सबसे पहले हम जानेंगे कि इसमें एक एजेंट है जो है लिडोकेन। तो लिडोकेन का काम क्या है, तो वो रैपिड ऑनसेट ऑफ एक्शन, यानी कि जो इमीडिएट जल्द ही जो एक्शन आती है, यानी कि जो लॉन्ग करने में हेल्प करता है वो लिडोकेन करता है, और स्पेशली एनेस्थेटिक एजेंट है, तो ये आपको फ्यू मिनट में ही उसका रिजल्ट दे देगा और आपका जो टाइम है उसमें भी आपको रिजल्ट मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्लड फ्लो को मेंटेन करने में ये जो medicine है लिडोकेन वो हेल्प करती है। और दूसरी जो medicine है वो ये है कि प्रिलोकेन। तो प्रिलोकेन का काम क्या है कि जो जल्द ही बाहर आ जाता है उसको स्लो करने में हेल्प करती है। तो अगर ये जो स्लो हो जाएगा तो आपकी जो एक्टिविटी है वो कितनी होगी, लंबे समय तक रहेगी, लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन उसका रहता है। तो बात करें कि जब भी ये दोनों कॉम्बिनेशन में दी जाती है तो लिडोकेन एंड प्रिलोकेन, तो उसका काम क्या है कि आपको रैपिड एक्शन देगी, यानी कि जल्द ही आपको एक्टिवेट करती है। तो एक्टिवेट अगर आप हो जाते हैं तो प्रिलोकेन उसके बाद क्या करता है कि आपके जो टिश्यूज़ हैं उसमें ब्लड फ्लो अच्छे तरीके से करता है और लंबे समय तक रखने में आपको हेल्प करता है।
आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं कि इसका डोज क्या है। तो इसे आपको यूज़ कैसे करना है, जब भी आप एक्टिविटी कर रहे हैं तो उसके 20 मिनट्स पहले आपको ये जो जेल है वो लगानी है, जिससे कि आपका जो नॉर्मली वन से टू मिनट में हो जाता है या तो फिर दो से तीन मिनट में निकल जाता है, तो उसके बजाय आप सिक्स टू एट मिनट या फिर टेन मिनट तक भी रख सकते हैं। तो आपको एकदम पतला थिन लेयर लगाना है और जो डिवाइस होता है ये, वो डिवाइस से आपको कवर कर देना है। कितने मिनट तक कवर करेंगे? 20 से 25 मिनट तक। तो इसके लिए ये ख़ास करके रिक्वायर्ड होता है बिकॉज़ अगर ये नहीं आप लगाते हैं तो क्रीम जो है वो उसका इफ़ेक्ट कम कर देगी और ये जो है वो प्राइवेट पार्ट जो है फीमेल्स के उसके अंदर कुछ सेंसेशन प्रोवाइड कर सकती है। प्राइस के बारे में सीखेंगे कि इसकी जो लेटेस्ट प्राइस है 2024 की, अगर आप आठ ग्राम जेल ले रहे हैं तो उसकी प्राइस आपको वन वन ज़ीरो यानी कि एक सौ दस रुपये रहेगी। अगर आपको वन ग्राम का जो सचेट मिलता है मार्केट में वो चाहिए तो वो आपको ट्वेंटी फोर रुपीज़ में मिल जाएगा, है ना। तो आप ट्वेंटी फोर मिनट और ट्वेंटी फोर जो रुपये हैं उसमें आप दस से पंद्रह मिनट तक, जैसे जैसे लोगों का टाइम होता है या फिर आठ से दस मिनट तक आप एंजॉय कर सकते हैं, only for twenty four rupees. Now video के बीच में मैं आपको छोटी सी एक ब्रेक लेके बताना चाहती हूँ कि मेरी एप्लीकेशन है Learn with Fayeja। अगर आपको मेरे साथ स्टडी करना है, डिफरेंट Disease के बारे में सीखना है, तो आप मेडिकल ट्रीटमेंट ऑफ Disease का कोर्स ले सकते हैं और डिफरेंट medicine के बारे में सीखना है तो आप हेल्थ एंड medicine कोर्स ले सकते हैं। तो हेल्थ एंड medicine कोर्स में हम बताते हैं डिफरेंट डिफरेंट medicine के बारे में, जैसे कि उसकी यूज़ क्या है, लेबल स्टडी को क्या ध्यान में रखना है, डोज क्या है, साइड इफेक्ट, मैकेनिज्म, प्राइस। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स आपको यहाँ पे दिखाए गए हैं। तो इसमें ये अवेलेबल रहता है। तो इसकी प्राइस वन नाइन्टी नाइन है। और जो Disease है तो उसकी क्या कंडीशन है, लक्षण क्या है, सिम्टम्स क्या है, डायग्नोसिस क्या करना है, ट्रीटमेंट क्या है, तो इसकी प्राइस टू फिफ्टी है। ये जो दोनों कोर्स हैं उसकी वैलिडिटी आपको वन ईयर की रहेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट ये है कि अल्टर्ड टेम्परेचर सेंसेशन, यानी कि बॉडी के अंदर का जो टेम्परेचर होता है वो उसे चेंज कर सकता है। यानी कि जब भी आप एक्शन ले रहे हैं, आपका टाइम इंक्रीज होता है, तो ये जो टेम्परेचर है वो आपका बढ़ सकता है बिकॉज ब्लड फ्लो फास्ट होगा और लंबे समय तक वो उसका इंक्रीज रहता है। और ज़्यादा लॉन्ग करने से आपको वहाँ पे बर्निंग भी हो सकती है, स्किन आपकी पेल हो सकती है। तो ये आप ध्यान से देखिए कि पिंक से पेल स्किन इस तरीके से हो सकती है, एरिथमा हो सकता है।
वार्निंग यानी कि कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखेंगे कि क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, वार्निंग क्या हो सकती है, क्या ध्यान में रखना है। तो आप अगर ड्राइव कर रहे हैं तो यूज़ नहीं करना है। अगर आप ड्राइव करेंगे तो फिर क्या होगा आपको पता चल ही गया है कि ड्राइव करते समय ये आप नहीं यूज़ करते हैं बिकॉज़ उसमें परेशानी होती है, आपका माइंड चेंज हो सकता है। हार्ट रिलेटेड पेशेंट को रिलेटेड प्रॉब्लम्स होना, पेशेंट को हाइपर सेंसिटिविटी इश्यू रहना, यानी कि वहाँ पे रैशेस आ सकते हैं, रेडनेस कभी कभार हो सकती है। तो अगर किसी को अमाइड डेरिवेटिव्स जो है एनेस्थेटिक्स के, उससे रिएक्शंस हो रही हैं, हाइपर सेंसिटिविटी है, तभी भी उसको यूज़ नहीं करना है। और अगर किसी को हिपेटिक प्रॉब्लम है तो उसे भी यूज़ नहीं करनी है। प्रेगनेंसी कैटेगरी के बारे में सीखेंगे कि प्रेगनेंसी में अवॉइड करना है बिकॉज ये जो medicine है वो ओनली मेल्स के लिए है, फीमेल के लिए नहीं है। ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में सीखेंगे।